मैंने आज पी एक जानवर की पॉटी से बनी हुई कॉफी और ये कॉफी वर्ल्ड की सबसे एक्सपेंसिव कॉफीज में से एक है। तो मैं हूँ इस वक्त बाली के एक आइलैंड में जिसका नाम है नूसा पेनिडा और यहाँ पर जिस जानवर की बात मैं कर रही थी वो है ये, इसका नाम है I think लुवाक। और इस जानवर की खासियत ये है कि ये पूरे दिन तो यहाँ पर आ, सोता रहता है लेकिन रात में ये इस पिंजरे से बाहर निकलता है। जी हाँ, इसे पिंजरे में बंद करके नहीं रखते क्योंकि ये सबसे पहली चीज़ थी जो मैंने इनसे पूछी थी। इन्होंने बोला कि रात में ये बाहर निकल जाता है एंड उसके बाद ये इस फील्ड की सबसे बेस्ट कॉफ़ी चुनकर उन्हें खाता है एंड जब ये पॉटी करता है तो उसकी पॉटी को जो आपको यहाँ पर अभी दिख रही है प्लास्टिक के बैग में, इसको ऐसे जमा किया जाता है। लिटरली गाइस ये इस जानवर की पॉटी है, इसको ये लोग जमा करते हैं एंड प्रोसेस करते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ, ये लोग इसको पांच बार एकदम अच्छे से धोते हैं। आपको पता है इस जानवर की पॉटी में जो कॉफ़ी रहती है वो दिखती है कुछ अलग ही। और ऐसा इन अंकल का कहना था कि उसका टेस्ट भी जो है वो नॉर्मल कॉफ़ी से बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पर इन्होंने इसको एकदम प्रोसेस करके एकदम ग्राइंड कर दिया है। अब आप देखो ये लुवाक वाली कॉफी जो अंकल के हाथ में है और नॉर्मल कॉफी जो इनके पास कढ़ाई जैसे आपको दिख रही है उसके अंदर है, दोनों में काफी फर्क था, मैंने अपनी आंखों से देखा। एक कप कॉफी जिसमें भी आपको बहुत थोड़ी सी मिलेगी वो पांच सौ रुपए की थी, सो एक्सपेंसिव। लेकिन यहाँ पर अंकल ने साथ में ही हमको दी बहुत सारे अलग अलग टेस्टर्स भी टेस्ट करने के लिए। एंड ये वही लुवाक कॉफी है लेकिन उसे अलग अलग फ्लेवर्स के साथ में ब्लेंड करके और बहुत अलग अलग वेराइटीज बनाई गई हैं। एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट जो मुझे यहाँ पर पता चला वो ये है कि लुवाक कॉफी जो है वो वर्ल्ड की एक्सपेंसिव कॉफीज में इसलिए आती है क्योंकि वो एकदम प्योर होती है, प्लस वो आपको मतलब अगर आप उसको रोज़ पीने लगोगे ना तो वो आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छी है, ऐसा मेरे को बताया गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो अलग अलग कलर के मेरे पास में ऑप्शंस है और मैंने पीना चालू किया, एक एक करके मैंने सब कुछ पीना स्टार्ट किया। यहाँ पर सबसे पहले मैंने I think caramel luwak coffee P थी जो मेरे को बहुत ही मतलब ना डिसेंट लगी, बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, बहुत ज़्यादा बुरी नहीं थी, बहुत ही डिसेंट थी। फिर मैंने सबसे अतरंगी कलर देखा, ये लाइलैक कलर, और मैंने इसको पिया। ये I think कोई फ्लावर से बनती है एंड ऑनेस्टली इसका टेस्ट बहुत ही गंदा था, मेरा मुंह आप देख सकते हो, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। फिर मैंने ये रेड कलर की कॉफ़ी पी, रेड कुछ कलर था, ये भी अगेन कुछ फ्लावर से बनता है और मैंने इसको पिया एंड ये भी बहुत ज़्यादा बुरा था दोस्तों। <laughs> लाइक मेरा फेस आप देखो मैंने कितना गंदा बनाया। फिर मैंने पी लेमन ग्रास की कॉफ़ी। अब मुझे ना लेमन ग्रास सुनते हुए एक्साइटमेंट आ गई भाई, क्योंकि मुझे ना कुछ भी ऐसे खट्टा और ये सब बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने इसको पिया एंड ऑनेस्टली बाकी जितनी थी उनसे तो काफ़ी ठीक थी, बट इतनी भी ज़्यादा कोई अच्छी नहीं थी जैसे मेरा मुँह आपको बता ही रहा है। अभी तक मैंने लुवाक कॉफ़ी ट्राई नहीं की है। पहले मैंने सोचा कि भाई जो हमारे फ्री में सैम्पल्स हैं उनको तो मैं ज़रा ट्राई कर लूँ पहले, इतनी महंगी कॉफ़ी है ये। फिर मैंने एक एक करके एक एक करके सारी कॉफ़ी ट्राई की एंड इसमें से मोस्टली किसी में शुगर था नहीं तो सारी कड़वी थी, बाकी नॉर्मल कॉफ़ी का ऐसा ही टेस्ट होता है। देखो मैं जो मुँह बना रही हूँ ना सिर्फ इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मेरे को कॉफ़ी कुछ खास पसंद नहीं है, लेकिन इनमें से सबसे अच्छी कॉफ़ी जो मुझे लगी वो थी ये वनीला कॉफ़ी, because ये जेन्युइनली बहुत अच्छी लगी मुझे। एंड उसके अलावा बाकी सारी कड़वी थी, सो लाइक ऑब्वियसली मुझे वो पसंद नहीं आई। अब हम ट्राई करेंगे लुवाक कॉफ़ी। अगर आप कॉफ़ी लवर हो तो आपको ये बहुत पसंद आएगी भाई। Luwak coffee I have to say इसके अंदर कुछ तो अलग था, कुछ तो मतलब नॉर्मल कॉफ़ी से ना कुछ अलग था जो मेरे को समझ नहीं आ रहा था इसका अरोमा था या क्या था। आ, अब अरोमा से ये मत समझना कि मैं टट्टी की बात कर रही हूँ पॉटी की बात कर रही हूँ नहीं। आ, इसका जो अरोमा था वो काफ़ी नॉर्मल कॉफ़ी से अलग था। एंड ये इन्होंने जैसे मुझे बताया कि अगर आप इसको आप अपनी नॉर्मल कॉफ़ी से रिप्लेस करोगे तो इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी काफ़ी अच्छे हैं। तो मैं उसके लिए काफ़ी इंट्रीग थी और मैंने जाते जाते खरीदी भी है। एंड यहाँ पर देखो लुवाक कॉफ़ी मैं आपको बता दूँ I think ये दो सौ ग्राम समथिंग ये कुछ अट्ठारह सौ रुपये का ये लोग दे रहे थे जो काफ़ी एक्सपेंसिव है। अच्छा मैंने अपने लिए ना वनीला वाला भी लिया फ्लेवर क्योंकि मुझे वो बहुत पसंद आया था। जैसे मैंने आपको बोला एक ही मीठा थोड़ा बहुत फ्लेवर था वहाँ पे वो था वनीला। उसके अलावा सब कुछ एकदम प्योर कॉफ़ी था मतलब कॉफ़ी वाला टेस्ट था उसमें जो मुझे पसंद नहीं आया। लेकिन भाई यहाँ पर हम लोग लेने लगे एंड बाद में हमें पता चला कि भाई हमारे साथ हो गई है एक बहुत ही बड़ी चोट। हम हमारे जो पैसे थे वो गलती से जो बैग जिसमें वो थे वो हम छोड़ आए हैं होटल पे ही। तो हम लोगों ने लुवाक कॉफ़ी जो थी ना मेन लुवाक कॉफ़ी वो हमने बाद में नहीं ली because हमारे साथ ये चोट हो गई थी, हम हमारा पर्स भूल गए थे एंड हमें इस पूरे आइलैंड पे you know घूमना भी था तो उसके लिए हमें पैसे चाहिए थे तो जो भी हमारे पास बचे थे उसी में हमें सर्वाइव करना था। तो फिर हमने वो देखे, मेरी जो फेवरेट थी वनीला हमने वो तो ले ली। एंड गाइस क्या कर सकते हैं लास्ट मोमेंट पे ऐसी चोट होती ही रहती है। तो हमें यार मेरे को ना बड़ा दुख हुआ कि मुझे वो लुवाक कॉफ़ी छोड़ कर आना पड़ा बट एट the end अब हमारी किस्मत में वो नहीं थी तो हमने लेने के बाद भी हमें उसे वापस करना पड़ा क्योंकि हमारे पास थोड़ा मनी इशू हो गया था।